गाइस, आज हम डिस्कस करेंगे biodiversity क्लास नाइन्थ का चैप्टर वन। सो biodiversity होता क्या है? Bio and diversity. Bio plus diversity means biodiversity. Bio का मतलब होता है living organism और Diversity का मतलब होता है कि जो varieties हैं, varieties. So bio means living and diversity means varieties. So varieties of living organism on the earth is known as biodiversity. Biodiversity का मतलब तो हमें पता चल गया कि biodiversity होता है कि living of varieties of living organism on the earth. So basic definition है इसकी क्या हो सकती है, जैसे variety of life forms found in a particular region, कि बहुत सारी लाइफ फॉर्म्स हैं जो वेराइटीज़ हैं उसकी, वो एक पर्टिकुलर रीजन में फाउंड हो रही हैं, उसे बोलते हैं हम biodiversity. और हमारे अर्थ में 1.7 टू 1.8 मिलियन ऑर्गेनिज्म है जो प्रेजेंट है अर्थ पे। इतने मिलियन ऑर्गेनिज्म हैं जो उनकी सबकी अलग-अलग इम्पोर्टेंस है और हमने ये सा-, ये सब ऑर्गेनिज्म हमने देखे नहीं होंगे, मोस्टली हमने नहीं देखे होंगे। इसका रीज़न हो सकता है कि माइक्रोस्कोपिक होते हैं, माइक्रोस्कोपिक मतलब कि बहुत छोटे होते हैं कि नेक्ड आई से हम नहीं देख सकते इनको, और माइक्रोस्कोप की हेल्प से ही ये दिखते हैं हमें। और इसका मतलब तो ये नहीं कि हम जहाँ पर भी जाते हैं हमें कुछ दिख जाता है हम माइक्रोस्कोप लेके जाते हैं, नहीं ना। तो इसलिए हम माइक्रोस्कोप की मदद से ही हम ये छोटे-छोटे ऑर्गेनिज्म को देखते हैं और मोस्टली हमने नहीं देखे होते सारे जो होते हैं। और नेक्स्ट सेकंड रीज़न हो सकता है कि ऑर्गेनिज्म, बहुत सारे ऑर्गेनिज्म एक्सट्रीम कंडीशंस पे रहते हैं, जैसे कि minus degree, minus sixty, fifty degrees पे रहते हैं और बहुत सारे ऑर्गेनिज्म एक्सट्रीम हीट में रहते हैं। ये सब ऑर्गेनिज्म सक्सेसफुली लिव करते हैं क्योंकि इनका यही टेम्परेचर होता है रहने का, और हम इनको नहीं देख सकते क्योंकि हम एक्सट्रीम कंडीशन में नहीं जा सकते, तो इस वजह से हमने नहीं देखे होते। लेकिन इन सब की अपनी अपनी इम्पोर्टेंस होती है, ये एक दूसरे पे डिपेंड करते हैं अपने फूड के लिए, अपने रहने सहने के लिए। सक्सेसफुल लिविंग के लिए इनको एक फूड वेब बनाना पड़ता है। फूड वेब का मतलब क्या होता है कि जो सारे ऑर्गेनिज्म लिविंग फॉर्म्स हैं वो एक दूसरे पे डिपेंड कर रहे हैं। वहाँ पर एक ऑर्गेनिज्म अगर एक्सटिंक्ट हुआ तो सारी food chain है हमारी, हमारी डिस्ट्रॉय हो सकती है। तो इसलिए हमारे सब, ये सब ऑर्गेनिज्म की इम्पोर्टेंस है। जैसे कि लाइन है, हम लाइन को क्यों बचाना चाहते हैं? इसलिए बचाना चाहते हैं कि हमारी फूड वेब वो अच्छे से काम करे, Ecosystem में हमारी, अ, सब ऑर्गेनिज्म की एक जगह बना, बनाई हुई है, उसकी जगह वहीं पर बनी रहे। तो इसलिए biodiversity इम्पोर्टेंस है। और biodiversity में फूड वेब और food chain का बहुत ही ज़्यादा काम है। जैसे कि फूड वेब ये दिख रही होगी आपको, यहाँ पर प्लांट है, वो रैबिट खा रहा है, गोट खा रही है और गोट को नेक्स्ट फॉक्स खा रहा है, फॉक्स को लाइन खा रहा है। अगर हम बाय चांस अगर हम ये गोट को उड़ा देते हैं, गोट को हम माइनस कर देते हैं कि एक्सटिंक्ट हो गए हमारे यहाँ से, तो बचा क्या? फॉक्स। फॉक्स क्या करेगा? फॉक्स किसको खाएगा? वो गोट को खा रहा था और जो प्लांट्स हैं, प्लांट्स बढ़ जाएंगे हमारे, उनकी पॉपुलेशन इंक्रीज हो जाएगी। सो पॉपुलेशन को भी मेंटेन करने के लिए हमारे Biodiversity इंपॉर्टेंस है और हमारे हर एक living organism की इम्पोर्टेंस है। और यहाँ पर रैट है, जो रैट टमाटो प्लांट को खा रहा है, रैट को ओल खा रहा है और आउल को खा रहा है और रैटल स्नेक खा रहा है रैट को। अगर हम रैटल स्नेक रैट को उड़ा देते हैं कि रैट इंस्टिंक्ट हो गया, तो रैटल स्नेक किसको खाएगा? वो भी एक्सटिंक्ट हो जाएगा। ऐसे ही हमारी फूड वेब है, वो सारी ही फूड वेब हमारी ख़त्म हो सकती है। इसलिए Biodiversity में सारी living organism की एक एक इम्पोर्टेंस है। तो next is a organism, these organisms are different from each other in shape. सब ऑर्गेनिज्म, बहुत सारे ऑर्गेनिज्म वेराइटीज़ हैं, सो उनकी सबकी डिफरेंस तो होगी एक दूसरे से। वो कैसे डिफरेंस करते हैं? शेप में, साइज़ में, कलर में, पैटर्न में, इंटरनल स्ट्रक्चर में, हैबिटेट में, न्यूट्रिशन में, बिहेवियर में, एक्सट्री एक्सटर्नल अपीयरेंस में, वो सब में डिफर करते हैं, बट फिर भी वो all are interrelated to each other. So ये थी हमारी Biodiversity. Thank you.